हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का informate education में। सो गाइस, मेरा नाम है रोहित प्रजापति और आज हम बात करने वाले हैं अबाउट IOCL के बारे में। IOCL means Indian oil corporation limited. इसी organisation के बारे में बात करेंगे। देखिए क्योंकि क्योंकि हमारे चैनल पर देखिए महारत्नास की सीरीज चल रही है और ये organisation जो है ना इंडिया की महारत्ना organisation में से एक है, ठीक है। तो इस इसके बारे में हम काफ़ी डीप में इस वीडियो में जानेंगे, बहुत सारी नॉलेज आपको मिलेगी, काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा आगे आने वाली स्लाइड्स में। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और जैसे कि मैंने बताया कि हमारे चैनल पर सीरीज चल रही है महारत्ना से रिलेटेड, जो भी महारत्ना की organisation है महारत्ना की लिस्ट में आती हैं, उन सारे के ऊपर हमने डिटेल में वीडियो बना रखी है। अगर आप वो वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट पूरी की पूरी अवेलेबल है और चाहें तो वीडियो वाले एरिया में भी जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट अवेलेबल है किसके नाम से, महारत्ना के नाम से, तो आप चेकआउट कर सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, लेट्स गो डिटेल में थोड़ा जानेंगे अब इसके बारे में। देखिए IOCL, IOCL मीन्स नाम तो मैंने आपको पहले ही बता दिया और नाम से ही आपको काफ़ी कुछ क्लियर हो जाएगा कि ये organisation फोकस किसके पे करती है, ठीक है। Indian oil corporation, oil corporation मतलब पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हुए, इस टाइप के जो प्रोडक्ट्स होते हैं ना, रिफाइनरीज वगैरह, ये सारी चीज़ों के ऊपर इनका ज़्यादा फोकस होता है। आगे मैं बताऊंगा कि किस किस टाइप के प्रोडक्ट होते हैं, क्या क्या ये लोग फोकस करते हैं। तो अब बात करते हैं, देखिए थोड़ा डिटेल में बारी बारी से इसके बारे में बहुत सारा कुछ जानना है। दिस organisation established ऑन 30 जून उन्नीस सौ उनसठ को इसको स्टैब्लिश किया गया था, ठीक है। ये organisation जो है ये आता है ministry of petroleum and natural gas के अंडर, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है मिनिस्ट्री, ठीक है। इसके अंडर ये लोग आते हैं। इसका जो हेडक्वार्टर है गाइज वो है न्यू दिल्ली में और इसके जो चेयरमैन हैं वो हैं श्रीकांत माधव वैद्य, ये इसके चेयरमैन हैं, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, ठीक है। IOCL is the largest commercial oil company in the country, largest commercial oil company है इंडिया का, ठीक है। इन 2019 टू 2020, जो 2019 से लेकर 2020 का जो फाइनेंशियल ईयर था, उस टाइम में इस organisation का जो पूरा पूरा टर्नओवर था ना वो था पाँच लाख छियासठ हज़ार नौ सौ पचास करोड़ रुपए, ठीक है। ये सिर्फ रेवेन्यू था, मतलब पूरा पूरा जो एक साल का टर्नओवर होता है। प्रॉफिट जो होता है वो है काफ़ी सारी टैक्सेस वगैरह, जो अलग अलग कॉस्ट होती है, जो मतलब पूरा प्रोडक्शन करने की कॉस्ट होती है, ठीक है। ये सारा काटने के बाद नेट प्रॉफिट जो आया था वो है तेरह सौ दस करोड़ रुपये, ठीक है, 2019 से लेके 2020 के फाइनेंशियल ईयर में, ठीक है। अब बात करते हैं थोड़ा आगे, देखिए ranked second in Fortune India 500 list in 2020, second position मिली थी इसको फॉर्चून इंडिया की 500 की जो कंपनीज की लिस्ट आती है, जारी होती है हर साल, उसमें ये 2020 में सेकंड पोजीशन इसको मिली थी। और इक्यावन one fifty one position in Fortune global 500 list of the world's largest company in 2020। 2020 में ही जो ग्लोबल लेवल पे फॉर्चून फॉर्चून कंपनीज की लिस्ट जारी होती है जिसमें लार्जेस्ट कंपनीज के ऊपर बात हो रही होती है, उसमें इसको 151 पोजीशन मिला था 2020 में ही, ठीक है गाइस। आगे बात करते हैं, देखिए ऑन थर्टी फर्स्ट थर्टी फर्स्ट मार्च 2020, इकतीस मार्च 2020 को कंपनी हेड तैंतीस हज़ार पाँच सौ एम्प्लॉयज़ इस organisation में काम कर रहे थे, जिसमें से दो हज़ार सात सौ पैंतीस महिलाएं हैं, है ना, और लगभग सत्रह हज़ार सात सौ चार एग्जीक्यूटिव पोजीशंस हैं और पंद्रह हज़ार सात सौ चौरानवे नॉन एग्जीक्यूटिव पोजीशंस हैं। तो ये इसका कुछ एक एम्प्लॉयज़ का डाटा है, ठीक है। आगे चलते हैं, थोड़ा डिटेल में और जानेंगे इसके बारे में।
इन मई 2021, 2021, दो sorry 2018 IOCL became India's most profitable state owned company for two consecutive years. लगातार दो साल इंडिया का मोस्ट प्रॉफिटेबल organisation बना था, जो कि गवर्नमेंट के द्वारा चलाया जाता है। Record profit with the record profit with 21,346 crore, इक्कीस हज़ार तीन सौ छियालीस करोड़ का प्रॉफिट बनाया था इस organisation ने 2017 से 18 वाले जो फाइनेंशियल ईयर था उसमें। This organisation work in seven divisions, जो जो इनके एरियाज है जिन या फिर जिस टाइप के लोग प्रोडक्ट पे फोकस करते हैं वो कौन कौन से एरियाज हैं, देखिए मैं बताता हूँ। रिफाइनरीज, रिफाइनरीज है इनके पास कई सारी, जहाँ पर ये लोग क्रूड ऑयल से पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स बनाते हैं कई तरह के, ठीक है। पाइपलाइन है ऑल ओवर इंडिया में, ठीक है। देखिए क्रूड ऑयल जहाँ से निकलता है वहाँ से रिफाइनरीज तक ले जाने के लिए पाइपलाइन वगैरह भी बिछानी पड़ती है, तो बहुत सारी पाइपलाइन भी है, आगे इसके बारे में और डिटेल में बताया है मैंने। मार्केटिंग वगैरह भी करते हैं, जो कि इनका पूरा का पूरा ऑयल इंडस्ट्री का प्रोडक्ट है, उसके मार्केटिंग में फोकस किया जाता है। आर एन डी है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट। देखिए कोई भी organisation है, बड़ी है चाहे छोटी है, आर एन डी करना जरूरी है, मतलब रिसर्च एंड डेवलपमेंट करना जरूरी है। अगर आप रिसर्च नहीं कर रहे हो ना तो आप पीछे हो जाते हो अपने कॉम्पिटिशन से। रिसर्च हो रही है मतलब कुछ इनोवेटिव हो रहा है, कुछ नया हो रहा है, किसी नई चीज़ पे वर्क हो रहा है, तो वो ज़रूरी होता है। Petrochemicals exploration and production, exploration भी करी जाती है, जगह जगह पेट्रोल खोजना या फिर अलग अलग तरह का चीज़ें खोजना, तो उससे प्रोडक्शन बढ़ता है। एक्सप्लोसिव एंड क्रायोजेनिक्स, तो ये सारे के सारे इनके अलग अलग डिवीजन्स हैं जिस पे ये लोग वर्क करते हैं। Indian oil accounts for nearly half of the India's petroleum product market share. लगभग आधे के आसपास जो पूरा का पूरा इंडिया का पेट्रोलियम प्रोडक्ट का मार्केट है ना, वो लोग इंडियन वो IOCL के द्वारा ही होल्ड किया जाता है, मतलब उसके ऊपर IOCL का ही पूरा कैप्चर है। 35% ऑफ नेशनल रिफाइनिंग कैपेसिटी, जो 35% रिफाइनिंग कैपेसिटी है ना इंडिया की, वो IOCL के द्वारा ही की जाती है, ठीक है गाइस। ऑन 19 नवंबर दो हज़ार एक, दो हज़ार सत्रह IOCL with ओला, IOCL ने ओला के साथ कोलैबोरेशन किया और लॉन्च किया इंडिया का फर्स्ट इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन, ठीक है। कहाँ पर लॉन्च किया? नागपुर में। नागपुर में कहाँ पर? जो IOCL का जो petrol and digital, diesel station था वहाँ पर इसको लॉन्च किया गया। तो इंडिया का पहला इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन लॉन्च किया गया था with IOCL, IOCL and ओला का एक दूसरे के साथ कोलैबोरेशन होके, ठीक है गाइस। अब आगे चलते हैं। देखिए IOCL owns and operates 11 of the India's 23 refineries. 11 refineries IOCL ही ओन करता है और उसे ऑपरेट भी करता है, चलाता है। वहाँ से अलग अलग पेट्रोकेमिकल्स जो प्रोडक्ट, पेट्रोकेलियम और पेट्रोलियम के रिलेटेड जो प्रोडक्ट्स होते हैं उनको बनाता है। Its pipeline network for transport of crude oil, इसका जो पाइपलाइन नेटवर्क है एक पूरे के पूरे इंडिया में है। देखिए जैसे मैंने बताया था कि जब क्रूड ऑयल निकाला जाता है तो वहाँ से रिफाइनरीज में ले जाने के लिए या फिर और भी किसी प्रोडक्ट को जो भी तरल पदार्थ है उसको ले जाने के लिए एक पाइपलाइन बिछाई जाती है। तो इनका ओवरऑल इंडिया में लगभग पाइपलाइन का जो एरिया है ना, जिनका जितना इन लोगों ने बिछा रखा है वो है तेरह हज़ार किलोमीटर।
हल्की फुल्की बात नहीं है, ये बहुत बड़ा एरिया बना पाइपलाइन का बिछाया हुआ है इन लोगों ने। तो ठीक है, तो ये पूरा क्या करते हैं, क्रूड ऑयल को रिफाइनरीज तक ले जाते हैं, ठीक है। तो ये इनका काम होता है, ये पाइपलाइन का भी एरिया है। अब इनकी रिफाइनरीज कहाँ कहाँ हैं, देखिए ये कुछ रिफाइनरीज के एग्जाम्पल हैं और यही रिफाइनरीज हैं इनके पास, जैसे कि Barauni refinery, C C P C L Chennai, C P C L Nariman, ठीक है, ये दोगबाई, ये सारे के सारे नाम है, गुवाहाटी हो गया, पानीपत हो गया, ये सारे के सारे नाम है, आप आसानी से पढ़ लेना, काफ़ी सारी डिटेल में मैंने लिखा हुआ है। अब सब्सिडीज organisation कौन कौन सी है, देखिए इंडिया में तो ये लोग फोकस करते हैं खुद के साथ ही, लेकिन देश विदेश में भी इनकी सब्सिडरीज हैं। कहाँ कहाँ हैं आप देखिए, बात कर लेते हैं, आपको अलग अलग कंट्रीज़ में मिल जाएगी। देखिए indian oil मॉरिशियस है लिमिटेड है, आईओसी मिडल ईस्ट है जो कि यूएई में है, ठीक है। ये पन्ना नहीं है, यहाँ पे गलती से लिख गया है, यहाँ पे है लंका, आईओसी पीएलसी श्रीलंका, ठीक है। तो यहाँ पे पन्ना की जगह लंका है, ठीक है गाइस। तो ये श्रीलंका में है और एक स्वीडन में भी है इनका, फिर यूएसए में है, फिर नीदरलैंड में है, सिंगापुर में है। तो ये सारी की सारी इनकी क्या है, सब्सिडरी organisation है, मतलब इनके ही कुछ जो सेक्शंस हैं वो अलग अलग कंट्रीज़ में वर्क कर रहे हैं, जो ये पूरे वर्ल्ड लेवल में कंट्रीज़ है जो मैंने नाम आपको बताए। अब बात करते हैं कॉम्पिटिशन की, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इतनी बड़ी organisation है, इसके कोई तो कॉम्पिटिटर्स होंगे, कोई तो दावेदार होंगे, हैं। दो मेजर डोमेस्टिक कॉम्पिटिटर जो कि इंडिया में ही है, जो कि नाम है जिनका भारत पेट्रोलियम, इसका नाम तो आपने सुना ही होगा, और साथ साथ Hindustan petroleum, both are government owned organisation, government के द्वारा ही चलाई जाती है ये organisation भी, दोनों की दोनों सरकारी कंपनी ही है। तो ये भी इसके कॉम्पिटिशन है इंडिया लेवल पे, ठीक है गाइस। इसको अवार्ड्स की बात करें तो मैंने कुछ एग्जांपल दिए हुए हैं अवार्ड्स के, तो ये है क्या क्या है, नेशनल सीएसआर अवार्ड मिला था इसको 2000, डेट लिखी हुई है आपके पास 19 में, 2019 में। Indian oil win best PSU and corporate house for promotion of sports 2020 में मिला था। आउटस्टैंडिंग पीएसयू किसके द्वारा मिला था, एआई में managing India awards on 8 April 2019 को मिला था। पीआरएसआई अवार्ड ऑन 21 फरवरी 2021। तो ये सारे कुछ एग्जाम्पल हैं, और भी डिटेल है इनकी, कई सारे अवार्ड मिले। अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो इनकी वेबसाइट पे पूरा का पूरा डाटा अवेलेबल है। अगर आप मान लो कोई फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ना चाहते हैं इस organisation का, या फिर और भी कुछ जानना चाहते हैं, तो पूरा का पूरा डाटा इनकी वेबसाइट पे अवेलेबल है, आप काफ़ी डीप में वहाँ नॉलेज ले सकते हैं। सो गाइस, आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ इस organisation के बारे में डीप में नॉलेज मिल गई होगी, इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी कि ये organisation है क्या, क्या वर्क करती है। जैसे कि मैंने शुरुआत में बताया था कि organisation महारत्ना है, तो ये पूरी पूरी हमारे चैनल पर सीरीज आप चाहे तो वो भी सीरीज देख सकते हैं। बहुत सारे organisation के बारे में, जो भी महारत्ना की organisation उनके बारे में हमने डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है। ठीक है गाइस, अगर आप और भी ऐसी ही इन्फॉर्मेशनल वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, नॉलेज को जितना फैलाओगे उतना बढ़ता है। और इस वीडियो को लाइक कीजिए अगर मैंने कोई आपके लिए वैल्यू एडिशन किया है तो। मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।